नमस्कार, कैसे हो आप सब? अगर आपको मैथ पसंद है तो चलिए आज बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, ये क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और देखिए यहाँ पे ये बहुत बड़े-बड़े नंबर दिख रहा है और यहाँ पे मेंशन है विदाउट अ कैलकुलेटर, आपको कैलकुलेटर का यूज नहीं करना है। और इस ये जो नंबर दे रखा है इसका आपको क्या निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। चलिए देखिए कैसे निकलेगा, बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है और आपको बेसिक कॉन्सेप्ट तो क्लियर रखना ही पड़ेगा। ओके, तो देखिए सबसे पहले ये जो लिखा हुआ है ये आपको क्या लिखा हुआ है, <clears throat> ये वाला टर्म लिखा हुआ है, ये टेन टू पावर सिक्स है, राइट। ये पूरा आपके पास क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है ten to power six and then plus one, ठीक है। अच्छा ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है ten to power six plus two. पहले ये चीज़ तो हम लोग समझ लेते हैं। फिर ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है ten to power six and then plus three और ये तो वन है ही, राइट, ठीक है। अच्छा देखो ten to power six, ten to power six, ten to power six, ten to power six, every terms में आपका आ रहा है, ठीक है। तो लेट यहाँ पे एक काम करते हैं, let x equal to ten to power six हम लोग अज्यूम कर लेते हैं, राइट, ठीक है। सो अब यहाँ से आइए, अब यहाँ से आप लिखना स्टार्ट कीजिए। तो ये क्या लिखा हुआ है, अंडर रूट, ठीक है। इसको हमने क्या माना है, एक्स माना है, तो एक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर ये क्या, ये जो लिखा हुआ है एक्स प्लस कितना लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है। ये क्या लिखा हुआ है, एक्स प्लस टू लिखा हुआ है, और ये कितना लिखा हुआ है, एक्स प्लस थ्री एंड then यहाँ पे प्लस वन, ये वाला वन, ठीक है। तो हमने इतना सोचा कि इसको ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, राइट, ठीक है। अच्छा इसके बाद का स्टेप क्या होगा, इसको लिखने का फायदा क्या हुआ ये भी हमें जानना जरूरी है, राइट। देखो अब थोड़ा सा देखो एक काम और आपको करना पड़ेगा, वो काम ये है कि मैं क्या करूंगा यहाँ पे, ये x और x प्लस थ्री मैं टर्म को रीअरेंज कर रहा हूं, मतलब x into x plus three एक साथ और x प्लस वन और इंटू x प्लस टू एक साथ। अच्छा ये क्यों किया गया अभी आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले इसको और इसको मल्टीप्लाई कीजिए और इसको भी इसको क्या करना है आपको मल्टीप्लाई करना है, राइट। तो ठीक हो, यहाँ पे रूट डालेंगे x into x plus three यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस हम लोग क्या लिखेंगे थ्री एक्स ब्रैकेट। जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो x square plus two x plus x plus two यानी कि x square plus three x plus कितना हो जाएगा टू, यानी कि x square plus three x plus कितना हो जाएगा टू एंड देन प्लस क्या लिखा हुआ है वन, राइट। अच्छा अब इसके बाद एक और काम करते हैं, ध्यान से देखना। Let y equal to x square plus three x मैं अज्यूम कर लूँ, ठीक है। अब यहाँ से आ जाओ तो यहाँ पे रूट, ठीक है, इतना को क्या माना है y माना है, ठीक है, और ये क्या लिखा हुआ है तो इतना को भी मैंने y ही माना है और ये भी क्या है y ही है, तो ये ब्रैकेट में y प्लस टू आएगा एंड देन प्लस कितना आ गया वन आ गया। अब थोड़ा सा इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो y square plus two y plus one जो कि आ गया under root y plus one whole square और इसको हम लोग क्या लिखेंगे y प्लस वन।
ओके, अच्छा ये अब रिजल्ट आ चुका है y प्लस वन, और हमने y क्या माना था, तो x square plus three x plus this, यानी कि यहाँ पे हम लोग लिखेंगे x square plus three x plus one, क्योंकि हमने y कुछ माना था, ठीक है ना, ये आ गया। अच्छा x भी हमने कुछ माना था, देखो फाइनल रिजल्ट ही आ चुका है। X क्या माना था हमने, टेन टू पावर सिक्स, तो बस ये वैल्यू यहाँ पुट कर देना है, यानी कि टेन टू पावर सिक्स और यहाँ पे square and then plus three into ten to power six plus one, जिसको हम लोग लिख सकते हैं ten to power twelve plus three into ten to power six plus one. अच्छा थोड़ा सा इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके सबको ऐड करके लिख लो, ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। तो देखो कैसे प्रोसीड हुआ, ये बहुत मज़ेदार था ना। तो ऐसे क्वेश्चन को हम लोग ऐसे प्रोसीड करते हैं, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट था और बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर तो एवरी एग्जाम्स क्लियर, मेरा यही मानना है। Thank you.